हेलो एवरीवन वल्कम बेक तो येर ओन चैनल साइन्टिया आई होप तुसी सारे वदिया होंगे एंतो डिप्रेपरेशन बहुत वदिया चल रही होगी अच अपा वर्क एंड एनर्जी चेप्टर करांगे इसदा पार्ट वन रहन वादा है एंड पीटट इग्जाम दे वि ताकि तो आनू एक आइडिया जा होजे की किद्दा दे एमसी क्युट बन दे है जिन्ना ने नहीं कवर गित्ते हैं एमसी क्युट दी सीरीस ओव कवर कर लियों स्टार्ट कर रहन तो पहला अगर चैनल ते नहीं हो तो चैनल नू सब्सक्राइब कर लियों बेल ऑकन उप्र कर देyan physical activities कर देया मतलब मांसिक या शरीरिक काफी सारीय चाइद आपकी करादया activities कर देyan mentally physical तब वर्क ता मतलब किया है कोई कोई भी कम किता जावे हुनों कम किस तरीके दा हो जैं जाद cabbage जो आपकी एए एक force लगाई जन दी है अगर साइंस से अकॉर्डिंग देख्या जावे कम अपा उसनों क्या जन्द है जिस दे विच एकताम फोर्स अप्लाई होवे किसे भी अब्जेक्ट ते उसनों धी डिस्प्लेस्मेंट होवे मतलब पुजीशन चेंज किती जावे ओ अपनी पुजीशन चेंज करे उसनों जाने वर्क देलेई जाए है अपा फूर्ड नू कुक करना हो गया वी कम है वोक करना रोड़ते या काट ट्वाइकार नू किसे बच्चे दवारा पुल किता जाना इस सारा किये की हो गया एक कम ही आ जाना है वर्क ही आ जाना है एदे विचे मेंटली फीजिकली दोने चीज़ा हों दिया ने एदे हम बस दो कंडिशन है फर्स कंडिशन एदे चे फोर्स अप्लाई हों दिया सेकिंड उस अब्जेक्ट दी की हो जान दिया डिस्प्लेस्मेंट हो जान द डिरेक्शन दे विच उसनों की क्या दन्याया अपा, वर्क क्या दन्याया, clear, ठीक है तह ए दो फेक्टर से वर्क की करदाएँ, depend करदाएँ, अच्छा, वर्क, विलोज चीते या, एक्सेलेशन ओफ बॉड़ी इन्ना चीज़ना ते नहीं डिपेंड करता है, सिरफ आँ दो फेक्टर्स ते की करते हैं, डिपेंड करते हैं, ठीक है, अगर इन्हों मैठिमेटिकली रेख्या जावे, ता हुन मानलो, कोई भी अबजेक्ट है, जिस्ते आपाँ फोर्स एफ लगा रहे हैं, तो डिस्प्लेस कर रहे हैं, एक पर्टिकुलर डिस्टेंस स, एक ड्रेक्शन दे विच आप मानलो कोई अबजेक्ट है, इस ते मैंने फोर्स इस्प्लेस्मेंट भी हो गया, तब वर्क कीनू की आजना है, फोर्स इन्टू डिस्प्लेस्मेंट, ठीक है जी, एफ इन्टू एस, एह है उस दी इनीशल पोजीशन सी की, दैनने की स्थे पोंच किया, फाइनल पोजीशन दे, क्लियर है जी, एक और गाल, जो वर्क है, ए डिस्टेंस में 1 मीटर, डिस्प्लेस्मेंट 1 मीटर हो जांद है, तब आपने कोल वर्क डन कीना हो जुगा, 1 न्यूटन मीटर, ठीक है जी, तब ऐसा ही यूनिट दी, अगर मैं गाल लग इत्ती जावे, वर्क दी, ओकी हूंदी है, जूल, जूल भी हूंदी है, ते वर्क डन होया किसे अबजेक्ट दे द्वारा ते 1 न्यूटन उस दे उपर फोर्स लग गी है, एंड उन्हें डिस्प्लेस्ट किनना किते है, 1 मीटर उस दी की हुई है, डिस्प्लेस्मेंट होई है, ठीक है जी, उस तो आपकी क्या दन्या, वर्क क्या दन्या, क्लियर, वर यूनिट सी जी एस दे विच, क्लियर है जी, क्लियर, टे 1 जूल, टे 1 अर्ग, इनना दा अपसी रिलेशन की है, 1 जूल किसे इकोल हुंदे 10 ब्रेस दो पावर 7 अर्ग दे, इस दे इकोल हुंदे, ए ते आं दे विच रखियो, क्लियर, ए रिलेशन समझ आया, हुन देखो, अगर मैं गाल करा, अपा वर्क नू की लिख्या सीगा, force into displacement, हुन मैठ दे विच तुसे पड़ेया हुना, जदो अपा into the sign हटानेया, multiply दा, ता अपने कोल एक angle आ जान दे, अपा की अप्लाई करवादनेया, direction of angle, मतलब direction of force इनाल angle, ता एक की बान जान दे, वर्क fs cos theta, थिटा हो गया, थिटा की हो गया, अपना angle हो गया, थिटा की हो गया, ता हुन एदियां लाग लाग कि अपा values देखांगे, कि किस तरिके नाल वर्क करदा, case देखो, अगर मैं displacement, नू थिटा, अगर आपा देखो, इस ते हुन की लगा हम अगे, angles यां अगर values चेंज हो, मतल अगे, सब तो पहला कि अगर अपने कोल थिटा की हो गया, जीरो डिगरी, मतलब एंगल की हो गया, अपने कोल, जीरो डिगरी, मतलब एद्धा, एच एच फोर स्टाल रिया, स्ट्रेट लाइन दे विच की है, डिस्प्लेस्मेंट हो या, एस ले लो, clear, ता है की बन जुग इत्थे की हो गया, जो वर्क डन है, clear, ओ, जी में कोई भी टेबल उपर हो न, आम मानलो कोई टेबल है, अधे उपर की पया है, कोई भी बुक पया है, या कोई भी चीज़ है, इन्हों आपा फोर्स लगाई, ता एदा एंगल की है थे, जीरो एंगल बन रहे है, जदा स्ट जो काम किता जा रहे है, वो सब तो जादा हो रहे है, clear, सेकिंड केस देखो, सेकिंड केस की है, जो तो थीटा कीनने अपना 90 डिगरी, clear, थीटा कीनने 90 डिगरी, वर्क कीसी अपने कोल, एफ एस कोस थीटा, थीटा कीनने 90 डिगरी पुट कर दो, एफ एस कोस 90 डिगरी कीनन गोजीरो में टाने कज वैंको कि हुझ त़ गवन ऐता पोजएंगु करना होगिस видите Osla आपने को तैसे स्लिप्लिसमेंट को साथ क्या एक की होग्या अपने कुल 90 डिगरीक्डि से पर्पेंडिकुलर होगी अपने को यह फिनल गवार प्रपेंडिकुलर न्गिक्डि कोई भी बॉडी किया horizontal ड्रेक्शन कि विच वर्क कार रही है तो फॉर्स जड़ी gravity लाग रही है नीचे वाण ओ 0 यह फिर कोई भी बॉडी किया circular path मूफ कार रही है। तो वर्क डण सेंट्रीबितल फॉर्स अकार्डिंग कि ना हो जुगा जीरो हो जुगा क्योंकि डिरेक्शन कि इदर हो गया है सारी है सेंट्रीपिटल फोर्स वाल सेंटर वाल ठीक है तहां यह ओके स्पान गया थर्ड केस दिगाल करांगे केस थर्ड दिगाल करांगे जो दो थीटा किनना हो गया अपना 180 डिगरी ता फिर उस एक्वेशन चे पुट करांगे कोस 180 डिगरी केंदा आंदा है माइनस वान ता माइनस एफस आ गया ठीक है जी ए बान की हुन एदा मतलब किया है वर्क ते अपने को डिस्प्लेश्मेंट दोनों की ने ओपोजिट डिरेक्शन दे वीचने ठीक है जी इस देल ही वर्क की हो जान दे जद ओपोजिट डिरेक आप फोर्स इद्धर लगाई खिचन तो बाद एव आपस जाओगा उन्हों डिस्प्लेश्मेंट उद्धर हो रहे एक नोर्मल स्ट्रिंग तो कंप्रेशन वाल जाना उन्हों खिच के रखना था ओफोर्स ते डिस्प्लेश्मेंट ओपोजिट डिरेक्शन दे वीच हुन करते हैं ता एदे वीचे की चीज़ा याद रखन वालियां की ने अगर फोर्स जीरो है ता वर्कडन भी की हो जुगा जीरो ठीक है अगर होना पगल करिए अगर अगर कोई वी होना कोई अगर सिंपल गिज़ांपल यह कोई स्टूडेंट है अपने नोट सुन रिवाइज कर रहे है बाइं मेमरी मतलभ याद कर रहे है पर ऑपने अलीम्स नों मुव नहीं कर वा रहा था और कोई वी फिजिकल वर्क नहीं कर रहे है नो physical work is done ठीक है कोई भी physical काम मा नहीं हो रहा ठीक है ए फर्स्ट हो गया अगर जे मैं displacement zero करदा तावी work done भी कियो जो zero था अप value put करांगे तावी ठीक है कोई भी labor वाला किया है किसे भी building नू displace करन दी कोशिश कर रहा है ता एदा मतलब होने सारे दिन दे विच कोई काम नहीं किता चाहे सारा दिन लाता पर हो था कोई work नहीं है क्योंकि building हिल लू गी नहीं ता work done की हो गया zero चीक है जी clear हो या ए चीज़ा समझ आई है कि की सी गया work done दिया ता नूमें तिनने कराते कि अग zero नेक्स्ट काल करांगे energy दी पंजब बिच के आदे उर्जा की हुं दिया energy energy की हुं दिया capacity to do work capacity to do work हिमत काम करां दी कि नहीं उसनों आपकी क्या दिनने energy क्या दिनने ठीक है देखो energy की है एवी scalar quantity है एवी किस ते डिपेंड कर दी है magnitude ते डिरेक्शन ते डिपेंड नहीं कर दी clear इस तो अलावा energy दीका लगती जावे ता एही is the SI unit V Joule हुं दिया की हुं दिया एक कुछ point ने तुसी याद करके रखोंगे ठीक है मतलब कोई भी काम करना हु तो टाइप सुन दिया kinetic energy and potential energy दो टाइप सी हुंगे kinetic energy and potential energy kinetic नो बोल दे गतीज उर्जा potential energy नो बोल दे ने सतीज उर्जा I think स्थिती नाल हुंदे सतीज सतीज उर्जा तो यह दो टाइप सी है energy है इनना तो इतानों सारी energy clear होगी सब तो पहला पगल करांगे kinetic energy दी नाम की दस्यास में पंजाब बीच गतीज गतीज ना मतलब की है जो गती ना लेंक करें ठीक है किस तो energy किसे भी body दी due to its motion ओधी गतीज नाल होवे उन्हों अपकी क्या दन्या kinetic energy क्या दन्या clear जिमें अगर किसे body दा mass किनने M ओव विलोस्टी नाल चाल रही है तो ओधी kinetic energy की हो जन्दी half mv square किननी हो जन्दी half mv square दिखो एदी derivation करन दी तो अन्हों कोई जरूरत नी बस यह तो अन्हों पता होनी चाहिए कि मास्टी डिपेंड करती है यूनिफॉम विलोस्टी दे किनाइटी के energy directly proportional कि मास्टी मास्टी वदना kinetic energy वद्दी है and directly proportional कि square of the velocity kinetic energy करने दो वद्दे डबल हो जन्द एइए square हो जन्द वदा मतल है अगर मास्ट डबल हो जन्द है मास्टढों मैं डबल कार दिननी है कि यह kinetic energy वी की हो जोगी पर अगर विलोस्टी नो डबल कर दिननी है सब किनाइटी के energy की हो जन दी है four times हो चुली यह चीक है अगर विलोस चीनों में हाफ कार देने हैं तो किनाइटिक एनर्जी वन फोर्थ हो चुली ठीक है तो एक तुसी त्यान रखोंगे हो अगर गलकरा किनाइटिक एनर्जी मास थे विलोस ची ते डिपेंड कर दिये therefore, जडियां heavy bodies हों दियां, ओ high velocity नल चल दियांने, and जडियां, मतलब heavy, small, small weight वालियां हों दियांने, मतलब cut mass वालियां हों दियांने, उनना दिकिं दिया, slow moving हों दियांने, जडियां high velocity वालियां हों दियांने, high की होगी kinetic energy, कि देना आल compare कर रहें हैं आपा, small वालियांना, जीक हैं, एत्यांच रखियों, simple जडियां कोश्चन बाण जान दियां, जिमें calculate करो kinetic energy, mass किनने 2 kg, velocity किनने 0.1 meter per second, फोर्मूला किनने half mv square, half mv square, इद्धा, ता tunnel to cancel किनने 0.01 J, units ते आंच रखने हैं, और कुछ भी नहीं है, clear, इद्धा दे, कुश्चन बन जन दे, next आप अगल करेंगे, जो second type C, potential energy, देखो, potential ना मैं नाम दसे है, सतीज उर्जा, जो स्थिती ना लिंक करें, जो position ना लिंक करें, उसनों आप पा की क्या दिनने, potential energy, छीक है, it is an energy possessed by a body, due to its position, जो किसे position ना लिंक करें, उसनों आप पा की क्या दिनने, potential energy क्या दिनने, छीक है, जी, हुन देखो, potential energy, इदी position दी वज़ा देना लाजी में कोई भी body है, कोई भी elevated position दे वीचे है, ठीक है, कोई stone है, किते पे है, कोई roof ते पे है, छाते थे stone पे है, या कोई पानी स्टोर करन वाला टैंक है, तो नीचे कदो होगा, जदो ओधे आपा कम करांगे, कोई कम, अगर उनों उच्छी उठाई जावागे, जादा कम करना पहोगा, उन भी potential energy है, में लिए अगर आपा गाल करिए, water जो dam दे वीचे store किता जन्द है, ओधे कोई ना कोई की हुँदी है, पोटेंशल energy हुँदी है, ओधे position दी बज़ा देना, ठीक है, किसे चीज नों stretch करना, spring नों compress करना, ये भी potential energy दे बेस्ट हुँदी है, में लिए किस किस चीज दे डिपेंड कर दी है, मास थे, gravity थे, height थे, जो तो position होगी था किसी काल कर दे है, मतलब, देखो, force था formula किन दे, ma, जो तो gravity ना link कर दे है, अपा mg लिख दे है, हुँदा अपन पता है, work done किन दे, m into displacement, force थी जगह, अपा mg लिख था, displacement थे, height थे, ना, क्योंकि height थे, depend कर दी है, हाँ न, ता potential energy अपने कोल की हो जन्दी है, mg, h, जो किस थे, depend कर दी है, mass थे, gravity थे, and height थे, depend कर दी है, ठीक है, हुँदा देखो, अगर gravitational potential of the body, surface थे है, एदा मतलब किया, surface थे, उपर है, on the surface थे है, ता एदा मतलब, ओधी height किन्नी होगी, 0, ता एदा मतलब, potential energy भी किन्नी होगी, 0, clear, second देखो, अगर, body upward move कर रही है, उपर नो जा रही है, upward move कर रही है, ता एदा मतलब किया है, ओधी h increase हो रही है, height increase हो रही है, एदा मतलब, potential energy भी किन्नी हो रही है, increase, एकुछ point ने, सिद्धे याद कर लिए, अगर downward आ रही है, एदा मतलब, height नीचे नो हो रही है, मैं दो कट रही है, body moves downward, ता potential energy भी किन्नी हो जोगी, decrease, clear, ता gravitational potential energy किस ते depend कर दी है, mainly, अगर, पुछले है, initial and final position थे body थी, ठीक है, initial थे final position थे path थे dependent नहीं कर दी, a important point थे question भी आया है, important, initial थे final position थे depend कर दी है, बट path थे dependent नहीं कर दी, कि किद्धा जा रहे है, zigzag जा रहे है, straights आ रहे हैं, इन्हों कोई फर्क नहीं पेंदा, ठीक है, जी, clear question कितना दियानगे, जी में आपा potential energy find out करनी है, mass 10 kg है, height अपनों 6 meter जित्ती होई है, तो gravity अपनों पता है, जे नावी जित्ती होए 9.8 लेके चलने हैं, तहाँ, फॉर्मूलेच पुट कर दो, MGH, M किन्ने 10, G किन्ने 9.8, H किन्ने 10, कैंसल किन्ना आगे 9.80, ठीक है, जी, June, clear, sorry, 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 मैं H6 है, मैं आपे 10 ले रही हैं, बताने क्यों, wait, हाँ जी, मैं भी सोच चा, इन्वी इन्ना सिम्पल कित्दा होगा, 6, तहाँ, 10 ले, 10 ले, 10 कैंसल, 98 ले, 6 ले, मल्टिप्लाई कर दो, किन्ना आगे 5.88, June, ठीक है, जी, clear, एद्धा दे तो अन्नो की बन जन देने, कोशन बन जन दे, I hope तो अन्नो एग चीजा clear हो गिया हो लिया, clear, and इस दे वीचे होड तो कुछ नी, एक कनाइटिक एनर्जी ते मोमेंटम दा relation है, relation of कनाइटिक एनर्जी और पोटेंशल, and momentum, sorry, तक इनना दे कनाइटिक एनर्जी अपन पता हाफ M, V स्केर हों दिया है, M ना मल्टिप्लाई कर दो, M ना डिवाइड कर दो, की बन गया, हाफ M स्केर, V स्केर बाई M, की बन गया, हाफ A की होंदए मोमेंटम, P 10 स्केर, MV ना मोमेंटम, ता P 10 स्केर बाई किनना आगया, M, ता की हो गया, P स्केर बाई 2M, A की इस दे इक कुला कनाइटिक एनर्जी ता इननादर रिलेशन हो गया, ठीक है, इतो भी कॉश्चन बन जाने, पूरे चैप्टर, छोटी छोटी जी जी, तो कॉश्चन बने में तो उन्हों सारी करवाते है, क्लियर जी, I hope तो उन्हों ये समझ आया होना, क्लियर, बाकी नेक्स्ट, चैप्टर नेक्स्ट वीडियो दे वीच करांगी, तेंक यू सो मच जिनना नो वीडियोज अच्छियां लाग रही हैं एंड मैंनों स्पोर्ट कर दे हैं एंड मैंनों कमेंड करके मोटिवेट कर दे रहें दे कि वीडियोज टाइमनल अपलोड हो जान तेंक यू